नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Alok और आप देख रहे हैं LEGAL EXPRESS। दोस्तों, एक सीरीज हमने बनाई है kitna badal gaya kanoon, यानी कि अभी जो 1 जुलाई 2024 से नए कानून लागू हुए हैं उसमें हम लोग बात करेंगे कि क्या-क्या कानून में बदलाव हुए हैं जो पुराना हमारा कानून चल रहा था। जैसे कि अगर IPC की बात करें, Indian Penal Code की बात करें, जिसकी जगह अब BNS ने ले लिया है, यानी कि Bharatiya Nyay Sanhita ने ले लिया है। तो IPC की किसी एक चीज के बारे में जैसे हम बात करते हैं, जैसे बहुत ही जनरल है, कहीं पे भी किसी भी दो पक्षों के बीच में मारपीट हो जाना, गाली गलौज होना, अब मारपीट है तो गाली गलौज होगा ही, और जान से मारने की धमकी दे देना, जो कि बहुत जनरल था और हर एक थाने में, हर एक शहर के थानों में ये सबसे ज़्यादा दर्ज होने वाली अपराध है कि मारपीट हुआ, गाली गलौज हुआ और जान से मारने की धमकी दी गई। IPC के 323, 504, 506 सेक्शन में इसमें एफआईआर लॉन्च कर दी गई, दर्ज कर लिया गया। अब BNS में यही चीज़ें किन-किन धाराओं में की जाएंगी और क्या, अ, जो है चेंजेज होंगे उसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि क्या कानून में कुछ बदलाव हुआ है, क्या पनिशमेंट में कुछ बदलाव हुआ है, उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आज का मेरा जो मुख्य उद्देश्य है वो बात करना IPC की सेक्शन 323, 504, 506, जो कि BNS के सेक्शन 115 के सबसेक्शन 2 में चेंज हो गया, 352 में चेंज हो गया और 351 का सबसेक्शन 2 और 3 में चेंज हो गया है, रिस्पेक्टिवली है ये। 323 की जगह आ गया 115 सबसेक्शन 2, 504 की जगह आ गया सबसेक्शन 352 ऑफ BNS, IPC के सेक्शन 506 की जगह आ गया BNS का 351 सबसेक्शन 2 एंड सबसेक्शन 3। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को और समझते हैं क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे IPC के सेक्शन 323 के बारे में। IPC का सेक्शन 323 क्या कहता था? It provides the punishment for voluntary causing hurt, stating that wherever except in the case provided for by section 334। अब इसमें क्या है, 323 में क्या होता है कि मान लीजिए कि किसी ने किसी को मार दिया। अब मार दिया तो उसको पेन है, मार दिया तो उसको कोई इंजरी है, वो इंजरी सामान्य प्रकृति की है, तो ऐसे में सेक्शन 323 लगाया जाता है कि किसी ने ये आरोप लगाया कि ये फलाने पर्सन ने हमको मारा, थप्पड़ों से मारा, लाठियों से मारा, पीटा। अब इसमें मेडिकल होगा और मेडिकल होने पर देखा जाएगा कि उसने क्या-क्या चीज़ें उस, उस इंजरी में आई हैं, पेन है आ, या केवल पेन का शिकायत है, कोई कट है, एब्रेजन है, सिंपल इंजरी है। तो जब सिंपल इंजरी होती है तो धारा 323 लगा दी जाती है। अब ये इसके एक्सेप्शन क्या है? एक्सेप्शन ये है कि सेक्शन 334 says voluntary causing hurt on sudden provocation. अब हम जानते ही नहीं थे किसी को, मान लीजिए कि कहीं झगड़ा हो रहा है, मैं बाजार में खड़ा हूँ और मैं अगले पर्सन को नहीं जानता, मेरा कोई इंटेंशन नहीं है उससे झगड़े का, ना कोई पहले से झगड़ा है, लेकिन किसी ने प्रोवोक कर दिया, उसका झगड़ा उससे था, प्रोवोक किया, करे भाई मार इसको, मुझे नहीं पता था वो कौन है, मैं केवल अपने दोस्ती में उसको मार दिया। अब ये आता है सेक्शन 334 में, जहाँ केवल प्रोवोकेशन किया गया, मेरा, मेरा कोई इंटेंशन नहीं था, मैं बाजार गया था, मेरा कोई इंटेंशन नहीं था, लेकिन मेरे दोस्त ने मुझे प्रोवोक किया और मैंने उसको मार दिया किसी भी पर्सन को, तो यहाँ 334 लगेगा। वॉलेंट्री कॉजिंग हर्ट के लिए 323 लगता है, जहाँ पे आपका इंटेंशन है उसको मारने का। तो इंटेंशन बड़ी चीज है यहाँ पे। यहाँ पे जो 323 में पनिशमेंट था वो पनिशमेंट था एक साल का या 1000 रुपए का फाइन या दोनों, न्यायालय जो चाहे वो अपना निर्णय दे सकती थी। BNS का सेक्शन 115 का सबसेक्शन 2 कहता है, सेम चीजें हैं, वही वहाँ पे भी है कि अगर आपने वॉलेंट्रीली किसी को मारा, इच्छा के साथ आपने मारा, इंटेंशन के साथ किसी को मारा है, तो वो पनिशेबल है। ठीक है, यहाँ पर जो एक्सेप्शन है जो उधर सेक्शन 334 में था IPC में, BNS का सेक्शन 122 सबसेक्शन 1 है, जो डील करता है किसको, प्रोवोकेशन को, जहाँ पे आपका इंटेंशन नहीं था लेकिन प्रोवोक करने पे आपने मार दिया, तो वो उधर आ गया। वॉलेंट्री आपने हर्ट किया है लेकिन किसी के प्रोवोकेशन पे आपका कोई इंटेंशन नहीं था, तो वो वन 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 टू टू के सबसेक्शन 1 में आएगा। अब हम लोग बात करेंगे पनिशमेंट की। जो मेजर चेंज हुआ है पनिशमेंट में BNS के, अ, सेक्शन में, पनिशमेंट तो एक साल की है, इंप्रिजनमेंट आपको जेल एक साल की हो सकती है, लेकिन जुर्माना यहाँ पे बढ़ाकर 1000 से 10,000 कर दिया गया। यही चेंज हुआ है BNS में। 323 की धारा में जो जुर्माना है, जुर्माने की राशि 10,000 कर दी गई है, 10,000 तक कर दी गई है, और पनिशमेंट आपको एक साल की हो सकती है या जुर्माना लग सकता है या दोनों लगाया जा सकता है, ये कोर्ट के डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड करता है। दोस्तों, हम लोग बात करें IPC के सेक्शन 504 के बारे में, और यही बदलाव हुआ है BNS के सेक्शन 352 में। जरा देखिएगा इसमें क्या है। If any person who is indulge in an activity of intentionally or deliberately insulting or provoking any other person or commit any such act which is likely to cause other person to get provoked resulting in the break of public peace. अब यहाँ पे क्या है कि अगर कोई पर्सन इंडल्ज है, डेलिबरेटली वो करना चाहता है, किसी का इंसल्ट कर रहा है, ठीक है ना, उसको गालियां दे रहा है या किसी दूसरे पर्सन को प्रोवोक कर रहा है कि तुम जरा इसको बढ़िया से इसका इज्जत उतार दो इस, इस जगह पे, तो और उसने इज्जत उतार दी, 50 गाली उसको दे दी। अब वो जिसको गालियां पड़ी वो इसकी शिकायत कर सकता है, एफआईआर कर सकता है। अब इस गाली देने से भाई पब्लिक पीस, वहां के जो जनरल लोग थे वो, वो पब्लिक पीस किसी न किसी तरह से जो है खराब हो गई, शांति भंग हो गई। वहां पे 10 लोग इकट्ठे हो गए, उन लोगों ने भी ये गालियां सुनी जो उनके कानों को अच्छा नहीं लगा। तो ये है सेक्शन 504 ऑफ IPC. तो अगर इस तरह का कोई एक्ट करता है तो उसको सेक्शन 504 ऑफ IPC के तहत पनिशमेंट दिया जा सकता है। अब पनिशमेंट इसमें कितना है, 2 साल का या फाइन या दोनों हो सकता है। BNS में भी इसको केवल सेक्शन चेंज हुआ है और कुछ भी चेंजेस नहीं है। BNS की अब सेक्शन 352 लगेगी इस पर। अगर आपने किसी को इंटेंशनली इंसल्ट किया, ब्रीच ऑफ पीस आपने किया है, ब्रोक की, प्रोवोक किया है ताकि पीस जो शांति थी वो भंग हुई है, इसमें भी पनिशमेंट उतना ही है, 2 साल, फाइन या दोनों। फाइन डिसाइड करेगी कोर्ट कितना फाइन लगाया जा सकता है। दोस्तों, IPC के सेक्शन 506 के बारे में हम बात करें तो IPC की 506 बात करती थी punishment for the act of criminal intimidation. अब आप बोलोगे क्रिमिनल इंटिमिडेशन क्या है? Threatening another person with harm, reputation or property or to the person or reputation of someone they care about. अब इसका मतलब यह है कि अगर आपने किसी को धमकी दी कि तुझे मैं देख लूंगा, तुझे मैं जान से मार दूंगा, तुझे मैं, तू बच नहीं पाएगा, तेरी सारी प्रॉपर्टी खत्म कर दूंगा तुझे, तो ये इस तरह की अगर धमकी आपको मिलती है तो ऐसी धमकी के लिए अगर कोई जाकर एफआईआर करता है तो 506 के अंतर्गत IPC के ये दर्ज होता था। BNS में अब इसमें 2 सबसेक्शन बना दिए गए हैं। अब कि कोई क्रिमिनल इंटिमिडेशन कर रहा है, मतलब बता दिया मैंने क्रिमिनल इंटिमिडेशन का मतलब क्या है। कोई क्रिमिनल इंटिमिडेशन कर रहा है, यहां 2 साल की सजा IPC में भी थी, BNS में भी है। अब BNS की धारा 2 ये कहती है कि अगर क्रिमिनल इंटिमिडेशन होता है और किसी को ये धमकी दी जाती है तो ये भी पनिशेबल है और 2 साल का इम्प्रिजनमेंट हो सकता है या फाइन हो सकता है या दोनों हो सकता है। BNS में एक धारा और जोड़ दी गई, BNS की 351 की सबसेक्शन 3, और इसमें कहा गया कि अगर आपने किसी को डराया, धमकाया और आपके डराने धमकाने से अगले की जान चली गई, आपने इतने जोर से धमकाया कि कोई मान लीजिए हार्ट का पेशेंट था और उसकी हृदय की गति रुक गई, वो मर गया, आपके केवल धमकाने से, आपने कुछ भी मारा नहीं है और इसकी शिकायत हो गई अगर, तो इसमें डेथ पेनाल्टी तक है।
सात साल की सजा हो सकती है या उससे भी ज़्यादा हो सकती है, या आपको लाइफ इंप्रिजनमेंट हो सकता है, या सात साल की सजा के साथ फाइन भी लगाया जा सकता है। ये डिपेंड करेगा कि कोर्ट क्या इस पे एक्शन लेती है। तो अगर इस तरह का कोई एक्ट आप करते हो कि आपके धमकाने भर से किसी की जान चली जाए, आपने कोई आग लगाया देख के उसको हार्ट अटैक आ गया, तो अगर इस तरह की धमकी भी आप दे रहे हो जिससे किसी की जान का खतरा हो गया या जान उसकी चली गई, तो ऐसे केस में अब आपको डेथ पेनाल्टी तक हो सकती है, लाइफ इंप्रिजनमेंट हो सकता है, या सात साल की सजा या फाइन या दोनों हो सकता है। तो दोस्तों ये थी बदलाव जो IPC के 323, 504, 506 की जगह BNS का ये धाराएं आ गई आपकी, जो मैंने अभी आपको बताया तीन सौ बावन, तीन सौ इक्यावन, तीन सौ पंद्रह एक। तो मुझे उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। आगे इसी तरह से हम लोग IPC वर्सेस BNS के बारे में बात करते रहेंगे। धन्यवाद।